Hello friends, मैं Monika, आपकी गार्डनर दोस्त। आज आपसे बात करूंगी OVERWATERING की प्रॉब्लम की जो बारिश में होती है। बारिश में हमारे पौधों में बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है OVERWATERING की, क्योंकि ज़्यादा टाइम तक बार-बार बारिश आने से पौधों में पानी ज़्यादा मिल जाता है उनको। तो हम अपने पौधों को बारिश में एंजॉय तो करने दें, लेकिन OVERWATERING से कैसे बचाएं, आज हम इस चीज़ पे बात करेंगे। तो फिर शुरू करती हूँ मैं आपको बना, बताना कि क्या-क्या आप करें कि आपके पौधों को OVERWATERING ना हो इस मौसम में। सबसे पहली चीज़ है कि आपके गमले की जो मिट्टी है वो चिकनी नहीं होनी चाहिए, कॉम्पैक्ट नहीं होनी चाहिए, ताकि वो, अ, जो पानी एक्सेस आए, अ, गमले में वो नीचे ड्रेनेज होल से निकल जाए। तो मिट्टी को आप अगर बहुत ज़्यादा कॉम्पैक्ट मिट्टी है, चिकनी है, तो आप ये बहुत अच्छा मौसम है, इसमें पह-, सबसे पहले तो आप अपनी मिट्टी को अच्छा कर लें। उसके, अ, उससे क्या होगा कि आधी से ज़्यादा प्रॉब्लम तो उसी से सॉल्व हो जाएगी। फिर आपके गमले का जो ड्रेनेज होल, नीचे जो होल होता है ना, इसको ड्रेनेज होल कहते हैं, ये बहुत अच्छी तरह, ये ब्लॉक नहीं होना चाहिए, रुका हुआ नहीं होना चाहिए। कई बार क्या होता है, हम जो ठीकरी रखते हैं ना, वो ऐसे बिल्कुल चिपक जाती है गमले से, एयर टाइट हो जाती है, वो गमलों को निकलने नहीं देती। तो जैसे एयर टाइट हो गई, ऐसे क-, ऐसे आपकी ठीकरी चिपक गई होल के ऊपर, तो आप क्या करेंगे, नीचे से कोई भी आप ये कोई चीज़ लेके या कोई, अ, पेचकस लेके उसको नीचे से ऐसे ठोक देंगे हम, ताकि वो ठोकेंगे तो वो थोड़ी सी लूज हो जाएगी ऐसे, तो फिर एयर उसमें से निकल, एयर टाइट नहीं रहेगी और पानी निकलने लग जाएगा। ये काम करें। मिट्टी कॉम्पैक्ट है तो इसको आप रिवर सैंड मिला के, या चिकनी मिट्टी है आपकी तो रिवर सैंड नहीं मिलाएं, तब आप राइस हस्क या परलाइट वगैरह मिला के, अ, उसको जो है वो, अ, एयरी मिट्टी बना लें, वेल ड्रेनिंग सॉइल बना लें। कोकोपीट को मैं मना करती हूँ लगाने के लिए, क्योंकि अगेन अगर आपने मिट्टी में कोकोपीट मिलाया तो वो कोकोपीट फिर से आपकी मिट्टी को वाटर होल्डिंग कैपेसिटी बढ़ा देगा उसकी, और आपकी मिट्टी जो है फिर से वो OVERWATERING का डर रहेगा। दूसरी एक और चीज़ है, कई बार आपका बहुत बड़ा गमला है, पौधा बहुत अच्छा चल रहा है उसमें, और बहुत सारी मिट्टी आप बदलना भी नहीं चाहते हैं, तो आप उसमें क्या करें, जैसे कोई भी पेचकस वगैरह, अ, ले लें, कुछ ऐसा ले लें, उम, पेचकस ही लें तो अच्छा है। अ, तो मिट्टी में ऐसे एरिए, ऐसे कोई, अ, जैसे लकड़ी की खपच्ची होती है, मैं पेचकस से बता रही हूँ, ऐसे करके ऐसे ऐसे करके जगह जगह ऐसे ऐसे होल करते हैं अपनी मिट्टी में। उससे क्या होगा, एक तो पानी नहीं रुकेगा, और दूसरा क्या होता है, पानी रुकने से सबसे ज़्यादा दिक्कत क्या होती है कि हवें, अ, जो जड़ें हैं वो सांस नहीं ले सकती हैं, हवा नहीं पहुंचती। ए, तो ऐसे हम ऐसे होल जगह जगह बड़े बड़े होल कर देंगे तो वो बाद में पानी से वो होल भर भी जाएंगे, लेकिन एक बार जड़ों को आपकी अच्छी तरह से हवा मिल जाएगी तो आपका पौधे की जड़ें सफोकेट नहीं होंगी, गलेंगी नहीं। क्या होता है कि सफोकेट होती हैं तो एक तो वो सांस नहीं ले सकती तो वीक हो जाती हैं, फिर उस पर फंगस अटैक कर देता है। हमेशा आप देखना कोई इंसान भी वीक होता है तो उसको बीमारियां, इन्फेक्शन ज़्यादा लगते हैं।
ऐसी कंडीशन प्लांट्स के साथ है। इसीलिए आपको हमेशा अपने प्लांट को हेल्दी होंगे ना आपके प्लांट्स तो कभी उनमें ज़्यादा इन्फेस्टेशन नहीं होगा। होगा भी तो जो मौसम टाइप का थोड़ा सा होता है वो होगा, उसको आप क्योर कर दें तो ऐसा बहुत अटैक नहीं होगा आपके पौधे पर कि आपका पौधा मरने लग गया है। तो ये काम करें आप। दूसरी चीज़ एक और इम्पोर्टेंट है कि जैसे आपने, आपकी मिट्टी भी अच्छी है, ड्रेनेज भी अच्छा है और आपने गमले में गर्मियों में मैं क्या करती हूँ, इतनी जगह बना देती हूँ गमलों में, देखिए इतनी जगह है मिट्टी के ऊपर। वो इसलिए कि एक बार जब पानी दें तो आपने इतना गमले में पानी भर दिया तो वो अगले दिन तक आराम से चलता है। लेकिन अब सर्दी आ गई है तो देखिए, सॉरी अब बारिश आ गई है तो आपको ऐसे करना है, देखिए इतना अपने गमले को भर दें मिट्टी से बिल्कुल यहाँ तक, कितनी कम जगह है इसमें। तो आपकी मिट्टी वेल ड्रेन्ड है, अच्छा ड्रेनेज है उसमें, आपने ऊपर जगह ही नहीं छोड़ी, यहाँ पे पानी इकट्ठा ही नहीं होगा बारिश का, थोड़ा सा पानी आएगा वो बाहर अपने आप बाहर गिर जाएगा क्योंकि जगह ही नहीं है अंदर। जो थोड़ा सा अंदर आएगा वो आपकी मिट्टी अच्छी है, ड्रेनेज होल अच्छा है, तो वो आपका निकल जाएगा मिट्टी में से होते हुए। तो इसलिए जो है वो हमें अब क्या करना है कि ऊपर की जो जगह है गमलों की, उसमें थोड़ी थोड़ी मिट्टी डाल दें ताकि वो जगह कम हो जाएगी तो आपके पौधों में OVERWATERING की जो समस्या है वो कम हो जाएगी। तीसरी, आप एक और काम करें कि जैसे आपके ऐसे बड़े वाले गमले हैं, जैसे ऐसे बड़े गमले हैं, सोलह इंच के गमले हैं और आपने ऐसे रखा हुआ है, उनको ज़मीन पे रखा हुआ है, या तो आप स्टैंड पे रख दें, क्योंकि स्टैंड में भी क्या होता है, स्टैंड पे रखने से स्टैंड में ऐसे जाली होती है तो उसमें आपका इसका ड्रेनेज होल फ्री रहता है। अब ऐसे अगर ज़मीन पे रखे हैं तो ड्रेनेज होल फ्री नहीं है। तो ऐसे करने के लिए आप या तो हर उस, जैसे ऐसे ये दो ईंट है, है ना, सपोज ये दो ईंट है इतनी ऊंची और इनके ऊपर मैं इस गमले को रख दूं तो उसका ड्रेनेज होल बीच में से फ्री हो जाएगा, तो उसमें से आराम से निकल जाएगा। ऐसे में क्या है, ड्रेनेज होल ब्लॉक हो जाता है। कई बार आपका ऐसे पड़ा हुआ है गमला और नीचे मिट्टी निकल निकल के नीचे जमीन पे मिट्टी इकट्ठी हो जाती है और उससे ही ब्लॉक हो जाता है ड्रेनेज होल। तो इसलिए इसको ईंटों पे ऐसे रख दें, या आप मतलब किसी ऊंची जगह पे दोनों साइड ईंट रख दें या कोई भी मार्बल के टुकड़े रख दें, कुछ भी। मतलब ये है कि हमारा ये जो गमला है वो जमीन से उठ जाए और उसका ड्रेनेज होल फ्री हो जाए। तो इस तरह से करना है। अगर जमीन पे पड़े हैं तो OVERWATERING होने के बहुत ज़्यादा चांसेस रहते हैं। फिर एक और चीज़ है, अगर आपका कोई गमला है उसमें बड़ी OVERWATERING हो रही है, आपको और कोई उपाय आप नहीं कर पा रहे हैं, नहीं कर सकते हैं, तो आप क्या करें, आपके गमले को ऐसे लेटा, मेरे तो ऐसे करने से देखिए मिट्टी निकल गई। आप ऐसे करें कि जैसे गमले के ऊपर है, या तो कोई पॉलीथीन या कोई कपड़ा लगा दें ताकि मिट्टी बाहर नहीं निकले, और अपने गमले को ऐसे लिटा दें ऐसे।
चिकनी मिट्टी है, देखिए मेरे तो इसकी मिट्टी बहुत, मेरे गमलों की मिट्टी बहुत ज़्यादा वेल ड्रेनिंग होती है, तो मैं इसको ऐसे लिटा रही हूँ तो मिट्टी बाहर निकल रही है मेरी ना। अगर वेल ड्रेनिंग नहीं है आपकी सॉइल तो आप ऐसे लिटा दें अपने गमले को। लिटाने से क्या होगा, पानी यहाँ गिरेगा गमले के ऊपर, पौधे के ऊपर भी गिरेगा, लेकिन मिट्टी पे नहीं गिरेगा। ये ज़्यादा लॉन्ग टाइम के लिए मत करें, दो चार जब बारिश दो चार दिन ज़्यादा आ रही है लिटा दें, फिर एक बार दो तीन दिन बाद सीधा कर दें, क्योंकि लॉन्ग टर्म तक ऐसे रखने से फिर मिट्टी में हो सकता है पानी की कमी भी हो जाए, क्योंकि पानी मिट्टी में जाएगा नहीं और फिर पौधे की ग्रोथ भी ना ऐसे लेटे हुए गमले में ऐसे साइड पे होने लग जाएगी ऊपर की तरफ, क्योंकि पौधा हमेशा लाइट की तरफ ग्रो करता है। तो इसको आप जैसे बारिश ज़्यादा हो रही है दो तीन दिन तो ऐसे लिटा दें, फिर सीधा कर दें, तो ये एक बहुत अच्छा उपाय है जो आप कर सकते हैं। दूसरी चीज़ आप कर सकते हैं, जैसे अडेनियम वगैरह में है या कोई और पौधा जो बाहर पड़ा हुआ है, आपने कोई बोनसाई लगाया हुआ है, शैलो पॉट में है, तो पौधे को आप चाहते हैं कि वो बारिश को एंजॉय करे, तो आप क्या कर सकते हैं, मतलब नॉर्मल गमले में भी कर सकते हैं आप। एक तो वीड्स निकालना भी बहुत ज़रूरी होता है बारिश में, तो आप नॉर्मल गमले में भी कर सकते हैं, लेकिन मैं इसमें बता रही हूँ कि क्योंकि ये जड़ें अच्छी सी खूबसूरत निकली हुई हैं, ये ख़राब नहीं हो, तो इसके लिए आप कह सकते हैं ज़्यादा बारिश हो रही हो, जैसे दो तीन दिन बहुत बारिश हो रही है, आपको लग रहा है पौधा ख़राब हो जाएगा और पौधा एंजॉय करना चाहता है बारिश, तो इस चीज़ को आप पॉलीथीन से ढक दें। ये ये मिट्टी मिट्टी को पॉलीथीन से ढक दें, दो चार दिन ढक दें, फिर एक दिन एक दो दिन हवा लगने दें, फिर दो चार दिन ढक दें, ऐसे करके जब बारिश तेज हो रही हो उस टाइम ढक दें, फिर जब खुला मौसम है तो उस पॉलीथीन को हटा दें। तो और उस पॉलीथीन में क्या है, थोड़े होल कर दें, छोटे छोटे चार पांच होल कर दें, ताकि हवा का सफोकेशन नहीं हो, जड़ों को हवा थोड़ी बहुत आती जाती रहे। और थोड़ा ऐसे तिरछा लगाएं उसको, ऐसे बांधे ना जब आप, थोड़ा सा तिरछा लगाएं ताकि पानी उस पर गिर के ऐसे बह जाए, जैसे छतरी होती है ना उस टाइप से। तो ये लगा देंगे, ये भी पौधों को OVERWATERING से बचाने का एक बहुत अच्छा उपाय है। अब आप देखिए राजस्थान में monsoon का क्या हाल होता है। अभी देखिए बा, बादल थे, रात को थोड़ी सी कोई एक घंटा बारिश हुई होगी और अभी बादल थे और अब देखिए कितनी तेज धूप है। तो हमारे पौधों को तो बेचारों को ना जितना बारिश मिलती है उससे दुगनी धूप मिल जाती है, थोड़ी देर में फिर से धूप आ जाती है। तो आपके पौधों के साथ ऐसा नहीं होता हो तो बहुत अच्छा है, यहाँ तो ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम रहती है हम लोगों को। देखिए अब मैं बादल में video बना रही थी, अब एकदम इतनी तेज धूप हो गई है, इतनी तेज धूप हो गई है, बिल्कुल फुल गर्मियों जैसी कि खड़ा होना मुश्किल हो गया है।
तो चलिए एक और बात करते हैं। अगर आपके गमले की मिट्टी जो है वो एरिएटेड भी है, लेकिन बहुत ज़्यादा मेरे जैसे जैसे हमारे यहाँ की तो सॉइल भी सैंडी होती है, फिर उसमें मैं रिवर सैंड मिलाती हूँ तो मैं हमारी मिट्टी बहुत ज़्यादा वेल ड्रेनिंग देखिए ऐसी होती है। लेकिन अगर आपकी वेल ड्रेनिंग है लेकिन इतनी ज़्यादा नहीं है तो आप क्या करें कि थोड़े थोड़े एक दो एक दो दिन बाद या चार पाँच दिन वीकली क्या कर सकते हैं। चलिए वो आप अपने पौधे की कंडीशन मिट्टी को ऐसे थोड़ा थोड़ा देखिए ऐसे ऐसे लूज कर दें मिट्टी को ऊपर से ऐसे, ताकि पौधे की जो जड़ें हैं उनको एरिएशन मिलता रहे, है ना। तो एरिएशन मिलता रहेगा तो पौधे में और एरिएशन भी मिलता है। और क्या होता है जब आप ऐसे गुड़ाई कर देते हैं ना तो एक्स्ट्रा मॉइस्चर इवेपोरेट भी हो जाता है पौधे में से, मिट्टी में से निकल भी जाता है एक्स्ट्रा मॉइस्चर। तो ये सब कुछ ऐसे उपाय थे। और बॉटम ट्रे तो बिल्कुल मत लगी रहने दें अगर गर्मियों में लगी हुई हैं। सबसे पहली चीज़ तो उसको हटाना है अगर आपको OVERWATERING से प्लांट को बचाना है तो। तो ये कुछ उपाय मैंने आपको बताए हैं कि OVERWATERING जो है उससे अपने पौधों को कैसे बचाएं हम लोग बारिश में। तो फ्रेंड्स इन उपायों को आप यूज़ कर सकते हैं, करके देख सकते हैं। और अगर आपको ये video अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और मेरे चैनल को subscribe करिएगा। Okay friends, bye.